आपको करना क्या है, आपको सिंपली रोज सिर्फ एक ही चीज देखनी है, वो एक मिनट लगेगा उसे देखने के लिए। आज इंडेक्स ऊपर है या नीचे है, आपको आपके डीमेट अकाउंट में आईएनडी पर या आराम से आपको गूगल पर दिख जाएगा। सो, आपने बस दिन में एक बार एक मिनट लगाकर देखना है, निफ्टी आज ऊपर था, एस एन पी 500 आज ऊपर था या नीचे था, डिपेंडिंग आप कौन से ईटीएफ में पैसा लगाना चाहते हो। इंडिया में लगाना चाहते हो, मैंने आपको निफ्टी 20 का एग्जांपल दे दिया, यूएस के हिसाब से लगाना चाहते हो एस एन पी 500 का एग्जांपल दे दिया। अभी मैं आपको, अ, ईटीएफ बता भी दूंगा। अब आपने पहले क्या देखा एक मिनट के अंदर, आज क्या हुआ मार्केट में? आपने देखा मार्केट आज डाउन है, आज मार्केट डाउन है, गुड। आपको एक रेड कैंडल बनती हुई दिख गई, और मैं डेली बेसिस की बात कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि जब हम यूएस की बात कर रहे हैं आप फ्रैक्शनल इन्वेस्टिंग कर सकते हो। उसका मतलब क्या है कि भैया मेरे पास तो पांच हजार रुपए हैं, कोई कहेगा जी मेरे पास दो हजार रुपए हैं, मैं कहूंगा सब कुछ ओके है। मार्केट कितने दिन खुली है? आप कहोगे बीस दिन खुली है। अगर आपके लिए मार्केट बीस दिन खुली है तो आप दिन का कितना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं? आप कहोगे इस हिसाब से तो सर हम दिन का ढाई सौ रुपये इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैं कहूंगा वेल एंड गुड, आप ढाई सौ रुपये इन्वेस्ट करो। पर ये ढाई सौ रुपये इन्वेस्ट कब करना है? जिस दिन मार्केट डाउन है। आपने देखा आज निफ्टी एक परसेंट गिरा हुआ है, आज एस एन पी 500 एक परसेंट गिरा हुआ है, आपने ढाई सौ रुपये इन्वेस्ट कर दिए। कल आपको लगा मार्केट आधा परसेंट एक परसेंट बढ़ा हुआ है, आप इन्वेस्ट नहीं कर रहे। जिस दिन मार्केट आपको डाउन दिखता है, आपको लगता है आज मार्केट डेढ़ परसेंट डाउन हो गया, वेरी गुड, आपने इन्वेस्टिंग कर दी। अब आपने क्या ढाई सौ रुपये इन्वेस्ट करे? आप कहोगे नहीं। क्यों? क्योंकि मैंने डे वन पर ढाई सौ रुपये इन्वेस्ट करे थे, डे टू पर मार्केट ग्रीन थी तो मैंने इन्वेस्टमेंट करी नहीं, क्योंकि डे थ्री पर हम गए और मार्केट टूटी तो मेरे पास अब ढाई सौ और ढाई सौ कितने हो गए, पांच सौ रुपए हो गए, मैंने पांच सौ रुपए इन्वेस्ट कर दिए। अब चार दिन तक मार्केट ग्रीन ही रही, आपको दिखा day four five six seven market green है, आप इन्वेस्ट नहीं कर रहे। आपको दिखा डे एट पे मार्केट टूटी है, आपने फिर इन्वेस्टिंग कर दी। आपके पास हो क्या रहा है इसे समझिए, यहाँ पे कंसेप्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है यार। जिस दिन मुझे मार्केट नेगेटिव दिखती है, टूटी हुई दिखती है, मैं उस दिन पैसा डाल रहा हूं, और जितने दिन मार्केट रैली करती है उतने दिन मैं पैसा नहीं डाल रहा। जब टूटेगी मेरी इन्वेस्टमेंट हो गई, जब बढ़ेगी मेरी इन्वेस्टमेंट नहीं है, फिर टूटेगी मेरी इन्वेस्टमेंट हो गई, फिर बढ़ गई मेरी इन्वेस्टमेंट नहीं है। हम सबको क्या पता है, एक यूनिवर्सल चीज ले लेते हैं कि हमें ये पता है यार एक कंपनी फेल हो सकती है, पचास कंपनियां पांच सौ कंपनियां फेल नहीं हो सकती। ओवरऑल इंडिया की टॉप पचास कंपनियां और यूएस की टॉप पांच सौ कंपनियां, क्योंकि हर छह महीने के अंदर अगर किसी कंपनी ने परफॉर्म नहीं किया वो निफ्टी से बाहर निकल जाएगी, है ना। आपको पता है कि निफ्टी के अंदर टॉप पचास ही रहेंगी, तो टॉप पचास कंपनीज ने तो ग्रो करना है, this is what we know. So जब आप ईटीएफ में पैसा लगाते जा रहे हो, आपके फेलियर का चांस क्या है? Almost zero.
और आप इन्वेस्ट कब कर रहे हो? जिस दिन मार्केट टूटी हुई है, जिस दिन टूटी हुई है। आप कहते हो जी मेरे पास पचास हजार रुपए हर महीने इन्वेस्ट करने के लिए, वेरी गुड, आप दिन का ढाई हजार रुपए इन्वेस्ट कर सकते हो। अब अगर आप दिन का ढाई हजार रुपए इन्वेस्ट कर सकते हो, जिस दिन मार्केट टूटी आपने ढाई हजार डाल दिया, दस दिन तक मार्केट ग्रीन थी, कोई दिक्कत नहीं है भाई। जिस दिन रेड आएगी आपके पच्चीस हजार रुपए इकट्ठे हो गए, आपने पच्चीस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट उसी दिन कर दी, बूम। क्योंकि फिर जब मार्केट ऊपर जाएगी ये पच्चीस हजार ही सीधा पैंतीस हजार दिखेंगे अकाउंट में आपको। और अभी तो हम बेचने की बात ही नहीं कर रहे, क्योंकि mutual fund investing, stock investing या ईटीएफ इन्वेस्टिंग हम तो सालों के लिए करते हैं मेरे भाई। रिटर्न्स खतरनाक मिलने वाले हैं। ये स्ट्रैटेजी आपको लगातार पैसा कमा के देगी। और ईटीएफ आप देखो, निफ्टी भी एक सौ नब्बे रुपए यार, कुछ भी नहीं है। आपको सेंसेक्स का ईटीएफ छह सौ रुपए के आसपास मिल जाएगा। सो यहां पे आपको समझना क्या है कि लगातार इन्वेस्टिंग करते जा रहे हैं हम। और यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हो तो भैया जितना मेरा अमाउंट आ रहा है मैं उतना ही डाल दूंगा, ढाई सौ के हिसाब से बन रहा है तो फ्रैक्शनल इन्वेस्टिंग है। आपका पैसा ग्रो होता हुआ दिखना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। स्ट्रैटेजी कैसी लगी कमेंट करके बताना। सिंपल स्ट्रैटेजी है। इस कोर्स में अभी हमने इन्वेस्टिंग को बहुत अच्छे से समझ लिया है। Stock investing, fundamental analysis, mutual fund investing, SIP compounding and ETFs. अभी तक आपको समझ आ गया। और मैं आपको बताऊं, इन्वेस्टिंग के लिए इतना काफी है। अगर ऐसे ही आगे चलते रहोगे तो बहुत आगे बढ़ जाओगे। And my best wishes are with you. आप इस वीडियो को यहां तक देख रहे हैं मतलब आप सीरियसली इंटरेस्टेड हैं अभी आगे और बहुत कुछ सीखने में, बिकॉज इस सीरीज के अंदर अभी बहुत कुछ बाकी है। सो आप बने रहिए हमारे साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, आपको इसमें से वैल्यू मिली, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और अपना प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए। फाइनली मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में, बट एक चीज रह गई थी यार, आप कहोगे सर वो एस एन पी 500 के वो रह गए थे तो बोनस दे देता हूं मैं आपको। सो, यहां पर आपको दो ईटीएफ दिख रहे हैं, एक तो S and P 500 Vanguard ETF दिख रहा है और S and P 500 ETF S P D R आपको यहां पर दिख रहा है। आपको I N D money पर ये दोनों आसानी से मिल जाएंगे। इसमें आप चाहें तो फ्रैक्शनल इन्वेस्टिंग कर सकते हैं। अब I will see you in the next video. I hope this video was valuable, but मैं इसे बहुत लंबा नहीं करना चाहता क्योंकि अभी बहुत कुछ बाकी है आप लोगों के लिए। So like this video right now and subscribe and bell icon पे जरूर क्लिक करना, वरना कल सुबह जो साढ़े नौ बजे वीडियो आने वाली है वो मिस हो जाएगी। So see you in the next video. Till the time you go self made. चलिए अब आपको एक बोनस भी दे देते हैं। पहली चीज तो मैंने आपको मना किया था कि इस स्ट्रैटेजी को स्टॉक्स पे आप मत इंप्लीमेंट कीजिएगा। उसका रीजन ये था कि स्ट्रैटेजी के अंदर हम एवरेजिंग कर रहे हैं क्योंकि हमें पता है कि जो इंडेक्स है वो आज नहीं तो कल ऊपर जाएगा। बट अगर आप किसी स्टॉक के अंदर एवरेजिंग कर रहे हैं तो स्टॉक जीरो हो सकता है। अगर कोई स्टॉक आपको दिखता है सौ रुपए का था, फिर आपने उसे अस्सी पे भी खरीद लिया, आपने उसे साठ पे भी खरीद लिया और अब वो पचास का हो गया है। अब आपको लग रहा है ऊपर जाएगा जाएगा, आपका पैसा नीचे डूबा हुआ है, बट इंडेक्स को ऊपर जाना आपको पता है कि आज नहीं तो कल इंडेक्स ऊपर जाता है। तो ये एवरेजिंग आपको स्टॉक्स में भारी नुकसान दे सकती है। This is point number one. दूसरा क्या है, जब हमने म्यूचुअल फंड्स की बात करी थी, उसमें एसआईपी की बात करी थी या फिर स्टॉक के अंदर भी एसआईपी की बात करी थी, तो आप कर सकते हो एसआईपी कोई अच्छे स्टॉक में, कोई अच्छे म्यूचुअल फंड के अंदर। पर होता क्या है, उसकी आपकी डेट डिसाइडेड होती है। एग्जाम्पल आपने कहा फर्स्ट को होगा या टेंथ को होगा, तो हर महीने की एक तारीख को दस तारीख को आपकी किश्त कटती रहेगी। अच्छा, इसमें कोई नुकसान नहीं होता, ये ईएमआई बाउंस जैसा नहीं है। कुछ लोगों को लगता है हमने एसआईपी करा ली तो अगर वो बाउंस होगी तो कुछ नुकसान हो जाएगा, कुछ नहीं होता, वो कुछ छोटे मोटे चार्जेस हैं, अदरवाइज उसमें आपको कोई सिविल इफेक्ट नहीं होता, कुछ नहीं होता। बट अब एक तारीख को और दस तारीख को हर महीने करते जा रहे हो, अब हमें नहीं पता उस टाइम पे मार्केट कैसी है। एवरेजिंग यहाँ पर भी हो रही है, वॉलेटिलिटी से आप तब भी प्रोटेक्टेड हो, पर हो सकता है मार्केट जब ऊपर थी तब आपकी इन्वेस्टमेंट्स होती जा रही थी और आपकी दस तारीख को इन्वेस्टमेंट हो गई, उसके बाद दस तारीख से लेके बीस तारीख तक लगातार मार्केट गिरी है, पर उसका आपको फायदा नहीं मिल पाया। बट जब आप डेली इन्वेस्ट कर रहे हो, आप दे, डेली देख रहे हो कि मार्केट जिस दिन गिर रही है, एक दिन गिरी हमने फिर खरीदा, दूसरे दिन भी गिरी, तीसरे दिन भी गिरी, तो लगातार हमारी एवरेजिंग हो रही है, वो भी ईटीएफ्स के अंदर, विच इज बेटर, मतलब एज पर मी। बट मैं आपको जेन्युइनली बता रहा हूँ क्योंकि बोनस है, मेरी म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्टिंग है और मेरी ईटीएफ्स में भी रेगुलर इन्वेस्टिंग है। ईटीएफ में मैं खुद करता हूँ, म्यूचुअल फंड अकाउंट से कट रहा, तो एक हैबिट है। तो ऐसा नहीं कि ये ज्यादा अच्छा है वो ज्यादा अच्छा है, बट ये स्ट्रैटेजी लगातार पैसा बना के देती है। सो, इस स्ट्रैटेजी के बारे में भी आपके क्या व्यूज है कमेंट्स में बताइएगा। And this was bonus from my side.